हेलो फ्रेंड्स आज में बना रही हूं पनीर यकनी बिना प्यास टमाटर के एक खास ग्रेवी के साथ आज में बनाउंगी पनीर यकनी तो चलिए बना लेते हैं हम पनीर तो इसके लिए हैं और इसमें चमाझ दही डाल लूँगी और इसका मैं एक पेस्ट बना लूँगी अभी मैं बस इसमें दो चम्मस दही डाल रही हूँ ताकि ये अच्छे से पीश जाए तो देख लीजे ये अच्छे से पेस्ट बन गया है ये बाकी बची हुई दही भी मैं इसमें डाल दूँगी और इसका एक स्मूथ सा पेस्ट मैं बना लूँगी एक बार चला दूँगी मैं तो देख लीजे ये मैंने 200 ग्राम पनीर लिया है जिसे मैंने कट कर लिया है और साथ में मैंने लिया है ये कुछ खड़े मसाले जिसमें मैंने चोटी इलाईची, बड़ी इलाईची, डाल चीनी, टेजपत्ता, काली मीर्च और जीरा मैंने लिया है एक पैन में मैंने 2 चम्मच ओयल ले लिया है और इसमें मैं ये पनीर डाल रही हूँ पनीर को हम सेख लेते हैं तो देख लिजे,प्रैंश, पनीर एक साइट से हलका कलर इनका ब्राॉन हो गया है, तो हम इने पलट देते हैं, दूसरी साइड से भी हम इने सेख लेते हैं, बहुत ज़्यादा सेखने की जरूरत नहीं है, बस हलका इनका कलर इस तरीके का आजाए, बस इतना ही हमने इने देख लेना है तो देख लीजे फ्रेंट से पनी हरल के ब्राउन कलर के हो गये हैं अब मैं इन्हें इक प्लेट में टांस्पर कर रही हूं इसी पैन में मैंने दो चम्मच तेल और ले लिया है और इसमें मैं तड़के में डाल रही हूं ये खड़े मसाले इन मसालों को चटकने देंगे और यही पर मैं आड़ कर रही हूं ये काजू और दही का पेस्ट इसे डालते ही हमें लगातार इसे चलाना है रुपना नहीं है अगर हम इसे लगातार चलाएंगे नहीं तो दही फट सकती है तो इसे हमने लगातार चलाना है तो देख लिजे फ्रेंट्स मैंने इसे लगातार चलाते हुए कुक किया है दो मिनट मैंने इसे ऐसे ही लगातार चला करके कुक किया है और अब इसमें मैं एड़ कर दूँगी थोड़ा सा पानी मैं इसमें एड़ करूँगी और पानी डालने के बाद भी हमें इसे लगातार चलाना है जब तक इसमें एक बॉइल ना आ जाए तब तक हमने इसे चलाना है तो फ्रेंट्स इसमें एक बॉइल आ चुका है अब मैं कुछ मसाले इसमें एट करती हूँ इसमें लिया है मैंने ये आधा चमच धनिया पाउडर एक चोथा ही चमच सौंट पाउडर और एक चोथा ही चमच लिया है मैंने इसमें काली मिर्च पाउडर और आधा चमच में ले रही हूँ इसमें नमक और आधा चमच में ले रही हूँ ये कुटी हुई मिर्च तो फ्र I will use the Conf Bueno, 25 Minutes for 5 Minutes तो पनीर्यकनी एक खास ग्रेवी के साथ बनाए गई या दाही ज़िए उस ंता हो आके में प्यास टमाटर mem sorry पर दही वाली ग्रेवी बना करके आप इस तरीके से पनीर बनाएंगे आपको यह बहुत पसंद आएगी तो देख लीजे इसमें एक बॉयल आ गया है अब इसमें मैं एड करूंगी पनीर तो फ्रेंट्स यह बहुत स्वादिस्ट लगता है बहुत सिंपल तरीका है बनाने का बहुत आसानी से यह बन जाता है अब यहीं पर मैं डाल रही हूँ यह पनीर जिसे मैंने सेख करके रख लिया था तो यह सिके हुए पनीर भी इसमें बहुत स्वादिस लगते हैं बहुत अच्छा टेस्ट इसका आता है तो फ्रेंट्स पनीर डालने के बाद 5 मिनट मैं इस थोड़ी देर बाद इसे खाना है तो आप इसकी ग्रेवी थोड़ी पतली रखें क्योंकि दही वाली ग्रेवी अगर हम थोड़ी रेस्ट पे इसे चोड़ते हैं तो दही वाली ग्रेवी इसकी काफी ठिक हो जाती है तो इसी साब से आप इसमें ग्रेवी रख लीजिए तो तो देख लीजे फ्रैंस यह पनीर बनके बिलकुल तयार है इसे बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है बहुत जल्दी यह बन जाता है दस मिनट में ही यह पनीर बनके रैडी हो जाता है बहुत आसानी से बहुत टेस्टी पनीर बनकर के तयार हो गया है तो फ्रैंस इस प्रेंड्स कस्मीर में बनाई जाती है खास करके दही की ग्रेवी वाली ये पनीर कस्मीर में बनाया जाता है जो बहुत स्वाधिस्ट लगता है खाने में तो देख लीजे फ्रेंड्स कितना बढ़िया इसका कलर आया हुआ है और दिखने में भी ये बहुत स्वाधिस्ट करके तयार हुई है तो फ्रेंट्स आप ऐसे ही इसे ट्राइ करें आपको भी बहुत पसंद आएगी और जब आप इसे ट्राइ करेंगे तो प्लीज आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं कि यह पनीर कैसे बनी थी तो फ्रेंट्स ए वीडियो आपको अच्छी लगी हो और ये रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज आप मुझे लाइक करें शेयर करें कमेंट करें और सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें अगर आप बेल आइकन दबाते ह हैं तो मेरी वीडियो की नोटिपिकेशन आप तक पहुंचती हैं तो मैं मिलती हूँ आपको अपनी अगली वीडियो में तब तक के लिए बाए बाए